नमस्कार सर, स्वागत है एक और नई वीडियो में, जो कि ये लोकेशन काफ़ी बेहद अच्छे होने वाला है। तो वीडियो के साथ लगे रहिए, पूरी जानकारी आपको इसी वीडियो में दी जाएगी। मालिक का मोबाइल नंबर भी दे दिया जाएगा। अगर आपको ज़्यादा जानकारी प्राप्त करना है तो मालिक से भी संपर्क कर सकते हैं और इस बने हुए मकान की अधिक जानकारी प्राप्त करके इस बने हुए मकान को खरीद सकते हैं। तो मैं आपसे एक ही बात बोलूँगा कि अगर आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दीजिए। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है, पहली बार चैनल पे आए हैं तो वीडियो के नीचे आपको सब्सक्राइब लिखा दिखाई दे रहा है या आपको रेड कलर से लिखा दिखाई दे रहा है, इस पर अगर आपको सब्सक्राइब नहीं हुआ है तो जाके सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको मिलती रहे सबसे पहले मकानों की जानकारी सबसे पहले। तो अगर आप भी हमारे यूट्यूब चैनल के माध्यम से अपने ज़मीन या फिर अपने मकान या फिर अपने प्लाट को आप सेल कराना चाहते हैं तब भी आप मुझसे संपर्क कर सकते हैं। मुझसे संपर्क करने के लिए वीडियो के नीचे आपको एक कमेंट बॉक्स मिल जाता है, इसमें आप मुझसे कमेंट करके बता सकते हैं कि आपका मकान कहाँ पे है, किस एरिया में है, किस लोकेशन पे है, जो कि मैं आपसे संपर्क करूँगा। आपकी वीडियो हमारे चैनल पे बिल्कुल फ्री में अपलोड की जाएगी। इससे ना आपसे वीडियो बनाने का कोई पैसा लिया जाएगा, ना ही मकान बिकने पर आपसे कमीशन बिल्कुल भी नहीं ली जाती है। तो चलिए हम आपको इस ज़मीन के बारे में अधिक जानकारी दे देते हैं। ये जो बना हुआ मकान आपको दिखाया जा रहा है, आपके मोबाइल के स्क्रीन पे चलाया जा रहा है, ये bikau है मकान। बात कर लेते हैं इसके कीमत की, तो इसकी कीमत आपको थंबनेल पे लिखा दिखाई दे रहा है। सिर्फ ये मकान मिलेगा आपको एक लाख रुपए में। जी हाँ, ये आपको मकान मिलेगा सिर्फ एक लाख रुपए में। तो अगर आप खरीदना चाहते हैं तो मैं आपको इस ज़मीन का करेक्ट लोकेशन भी बता देंगे वीडियो में। तब तक ये जानकारी हम आपको बता देते हैं कि ये बना हुआ मकान आपको मिलेगा पूरे 600 स्क्वायर फुट में आपको ये बना हुआ मकान देखने को मिल जाता है। जी हाँ दोस्तों, ये आपको मकान मिलेगा 600 स्क्वायर फुट में, जो कि काफ़ी कीमत अच्छी इसकी आपको मिलेगी। और कीमत आपको तो मैंने लिख के दिखाई दिया थंबनेल पे, आपको ये मकान मिलेगा सिर्फ एक लाख रुपए में। इस मकान के अंदर आपको काफ़ी सुविधाएं देखने को मिलेगी। इस मकान के अंदर latrine, bathroom, dining area hall, तीन कमरे, बेडरूम, ये सारी चीज़ें आपको इस बने हुए मकान के अंदर आपको देखने को मिल जाती हैं। बात कर लेते हैं फ्रंट साइड में रास्ते की, तो मैं आपको बता देता हूँ, यहाँ पे आपको जो रास्ता मिलेगा इसके जस्ट साइड से आपको आरसीसी का रास्ता मिल जाएगा, जो कि इसमें थोड़ा विवाद है। जी हाँ दोस्तों, मैं आपको बता देता हूँ वीडियो में इस मकान के बारे में थोड़ा सा विवाद है, इसलिए आपको ये मकान दिया जा रहा सिर्फ एक लाख रुपए में। तो अगर आप खरीदना चाहते हैं खरीद सकते हैं। मैं आपको इस बने हुए मकान की थोड़ी डिटेल दे देते हैं कि कौन कौन सी सुविधाएं यहाँ पे आपको देखने को मिल जाती हैं। तो यहाँ पे आपको जो मिलेगा ये आपको मिल जाता है बेडरूम, और ये बेडरूम काफ़ी बेहद अच्छी क्वालिटी के साथ आपको बेडरूम भी देखने को मिल जाता है।
चलिए हम आपको अंदर की तरफ ले चलते हैं और यहाँ पे आपको मिल जाएगा बेडरूम। ये भी बेडरूम अच्छी क्वालिटी के साथ आपको ये भी बेडरूम देखने को मिल जाएगा और हम आपको इसकी जानकारियाँ दे देते हैं कि कौन-कौन सी सुविधाएँ आपको यहाँ पे देखने को मिल जाती हैं। चलिए हम आपको अंदर ले चलते हैं। ये जो आपको फ्रंट साइड में रास्ता की जानकारी दिया है, यहाँ पे आपको मैं आपको रास्ते की भी जानकारी दे दिया है। इसके जस्ट साइड से आपको आरसीसी का रास्ता हुआ देखने को मिल जाता है और यहाँ पे जीने भी आपको देखने को मिल जाते हैं। और यहाँ पे देख सकते हैं काफ़ी अच्छा ये मकान आपको देखने को मिल जाएगा, लेकिन थोड़ा सा इस ज़मीन में विवाद है। अगर आप खरीदना चाहते हैं तो खरीद सकते हैं। पूरी डिटेल आपको हम इस वीडियो के माध्यम से आपसे शेयर करने वाले हैं। तो यहाँ पे आपको मिलेगा जीना और ये जीने काफ़ी अच्छे लुक के साथ आपको यहाँ पे जीने भी देखने को मिल जाते हैं। चलिए हम आपको अंदर भी दिखा देते हैं। अंदर यहाँ पे आपको काफ़ी व्यवस्थाएं देखने को मिलेगी। यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे आपको दो बेडरूम एक साथ ही लगे हुए देखने को मिल जाते हैं और ये बेडरूम काफ़ी अच्छी क्वालिटी के साथ आपको ये बेडरूम देखने को मिल जाते हैं। आगे का हम आपको व्यू दिखा देते हैं कि आगे का व्यू आपको कैसा देखने को मिल जाता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे आपको आगे का व्यू देखने को मिल जाता है और ये व्यू काफ़ी अच्छी क्वालिटी के साथ आपको देखने को मिल जाता है। तो पूरी जानकारी आपको मैंने इस बने हुए मकान के बारे में दे दिया है। और अगर आप इसमें समरसेबल या पानी या पानी से अनरिलेटेड चीज़ यहाँ पे आप लगाना चाहते हैं तो मैं आपको यहाँ का वाटर लेवल की जानकारी दे देते हैं। यहाँ पे जो आपको आपको वाटर लेवल मिलेगा ये आपको 480 फुट पे यहाँ का वाटर लेवल आपको देखने को मिल जाता है। और इस बने हुए मकान में अभी तक किसी भी प्रकार की पानी की व्यवस्था नहीं की गई है। अगर आप लगाना चाहते हैं तो इसके जो पड़ोस में ये एक मकान बना हुआ है और इसमें अभी समर हुआ है कुछ ही दिनों पहले, तो इसमें इनको साढ़े चार सौ फुट पे पानी मिला है। अगर आप भी यहाँ पे लगाना चाहते हैं तो आपको भी यहाँ का वाटर लेवल आपको इतनी फुट पे देखने को मिल जाता है। और मैं आपको मार्केट की भी जानकारी दे देते हैं। इस बने हुए मकान से लगभग आपको एक किलोमीटर की दूरी पर चल के आपको बड़ा सा मार्केट भी देखने को मिलेगा। तीन किलोमीटर की दूरी पर चल के आपको मिल जाता है झील और ये झील काफ़ी बड़ी आपको देखने को मिल जाती है। बात कर लेते हैं पेट्रोल टंकी की, तो पेट्रोल टंकी हम आपको बता देते हैं। इस बने हुए मकान से लगभग आपको दो किलोमीटर की दूरी चल के आपको पेट्रोल टंकी भी देखने को मिल जाती है। तो मैं आपको मकान बेचने वाले मालिक का नाम भी बता देते हैं कि ये बना हुआ मकान आपको कहाँ पे देखने को मिल जाता है। ये मालिक का नाम हम आपको बता देते हैं। सचिन कुमार के नाम से आपको ये बना हुआ मकान देखने को मिल जाता है।
जो कि काफ़ी अच्छा ये मकान आपको देखने को मिल जाएगा। और इनकी कास्ट हम आपको एक बार फिर से बता देते हैं। इस मालिक की कास्ट है ओबीसी की, जो कि इस बने हुए मकान में आपको थोड़ी सी विवाद देखने को मिलेगा, लेकिन आपको ये मकान मिल जाएगा सिर्फ एक लाख रुपए में। तो अगर आप खरीदना चाहते हैं खरीद सकते हैं। मालिक का नंबर हम आपको बता देते हैं, तब तक हम आपको इसका करेक्ट लोकेशन बता देते हैं कि ये बना हुआ मकान आपको किस शहर में देखने को मिल जाता है। ज़िले की बात कर लेते हैं तो ज़िला यहाँ पे लग रहा है सीतापुर। सीतापुर में आपको तहसील मिलेगा जिसका नाम है बिस्मा, और ये मकान आपको बिस्मा में ही देखने को मिलेगा। इस टोले का नाम हम आपको बता देते हैं, इस टोले का नाम है पठानी टोला, और यहीं पे आपको ये बना हुआ मकान देखने को मिल जाता है। स्टेट की बात कर लेते हैं तो स्टेट इसका उत्तर प्रदेश है। तो अगर आप इस लोकेशन को छोड़कर किसी दूसरे लोकेशन पे बने हुए मकान की जानकारी पाना चाहते हैं तो वीडियो के नीचे आपको एक कमेंट बॉक्स मिल जाता है, इसमें आप मुझसे कमेंट करके बता सकते हैं कि आप कहाँ पे मकान खरीदना चाहते हैं, किस कीमत में खरीदना चाहते हैं। ये सारी डिटेल वहाँ पे लिख दीजिए, मैं आपसे संपर्क करूँगा। आपकी वीडियो हमारे चैनल पे बिल्कुल फ्री में अपलोड की जाएगी। मालिक का नंबर आपको हम बता देते हैं। मालिक का नंबर है nine seven four nine two four nine one four. ये मैंने आपको मालिक का मोबाइल नंबर दे दिया है। अधिक जानकारी के लिए आप इस नंबर पे कॉल कर सकते हैं। पूरी डिटेल आप घर बैठे इस मालिक से संपर्क करके इस बने हुए मकान को खरीद सकते हैं। तो अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो वीडियो के नीचे आपको सब्सक्राइब लिखा दिखाई दे रहा है, इस पर आपको क्लिक करके ऑल पे सेलेक्ट कर लेना है ताकि हमारी लेटेस्ट वीडियो भी मिलेंगी और मालिक का नंबर वहीं पे आपको मिल जाएगा।